एक सवाल बिहार में अभी नियोजित शिक्षक का बिहार की शिक्षा व्यवस्था पे उठ रहा है कि नियोजित शिक्षकों से जो सक्षमता परीक्षा, आपकी भी परिवार की पृष्ठभूमि जो है वो शिक्षा के ही क्षेत्र में, आपके पिताजी अभी भी एक तरह से कह लीजिए कि प्राथमिक शिक्षक संघ के जो हैं अध्यक्ष हैं, कार्यकारी अध्यक्ष, भले वो वृद्धावस्था के कारण कार्य पूरा नहीं देख पा रहे हैं। क्या नियोजित शिक्षकों का क्या होना चाहिए? सत्रह साल से वो सेवाएं दे रहे हैं बिहार सरकार को, तमाम जो परीक्षाएं उनको देनी थी वो दे चुके, फिर अब ये ऐसा क्यों?
उसमें नियोजित शिक्षकों का जो मामला है, यह बात सही है कि सत्रह वर्षों से वो कार्य कर रहे हैं, अब उनको ड्यूटी से हटाना उचित नहीं होगा और उनके प्रति सहानुभूति रखना चाहिए। हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी सहानुभूति रखते भी हैं, सहानुभूति के अनुसार लगातार बहाली भी हो रहा है। जो परीक्षा का जो पैटर्न बनाए हैं वह थोड़ा उसमें लचीलापन भी है कि तीन बार देने का मौका मिला है, लेकिन हम सिर्फ तीन ही बार नहीं, उनके साथ ऐसा करना चाहिए कि भले उनके जो कुछ कमज़ोर हों उनको कुछ ट्रेनिंग दे दें, कुछ ये दे दें, लेकिन सबको एक समान करके और उसको जो कैसे चलता है ट्रेनिंग कैंप चलता है, मान लीजिए कुछ टीचर कमज़ोर हैं, किसी विषय में कमज़ोर हो गए हैं, तो उनको ट्रेनिंग करा करके दिखा करके फिर उनको उसके लायक भरपूर उनको तैयार कीजिए। अब उन पर तीन तीन बार परीक्षा और परीक्षा में समय बर्बादी, अरे हम ये उचित नहीं मानते हैं।
अनिल जी, मानते हैं बहुत से टीचरों से हम मिले, उसमें वो कह रहे हैं कि दो साल नौकरी बाकी है, तीन साल बाकी है, तो और परिवार patna में सेटल है जहां है, फिर उनको रैंडम ट्रांसफ़र किया जाएगा, लेकिन वो अभी भी परीक्षा देने के लिए तैयार हैं। कह रहे हैं कि ऑफलाइन परीक्षा लीजिए ना, हम देने को तैयार हैं। बहुत से शिक्षक और शिक्षिकाएँ उसमें ऐसा है जिनको कंप्यूटर का कोई ज्ञान नहीं है, टेक्निकल कोई ज्ञान नहीं है, तो और जब उन्होंने कहा भी कि यदि ये नहीं मांग मानते हैं तो हम तेरह तारीख को एकदम विधानसभा का जब सत्र चलेगा घेराव करेंगे। तो आखिरी संदेश आप क्या, आप भी सरकार में हैं?
स्वाभाविक है, आज के पाँच सात साल दस साल पहले कंप्यूटर का युग नहीं था, तो कंप्यूटर लोग इतना सीखे हुए नहीं थे, टीचर की बहाली होती थी उसकी योग्यता पर, कंप्यूटर में दक्ष नहीं थे। अब तो निश्चित रूप से इस सब पर सरकार को विचार करना चाहिए। हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी लगातार सहानुभूति दिखाते हैं, जरूर ऐसा करेंगे। उन शिक्षकों को जो नियोजित टीचर हैं सब के सबको राजकर्मी का दर्जा मिलना चाहिए और उनको रखना चाहिए। और हम तो टीचर के पक्षधर रहे हैं, हम तो टीचर के पक्ष में रहे हैं। और माननीय के के पाठक जी एक अच्छे पदाधिकारी हैं, काम कर रहे हैं, शिक्षा को दुरुस्त किए हैं। बिहार में जहाँ भी विद्यालय नहीं चल रहा था सारे विद्यालयों को रास्ता पर ला दिए, इसके लिए धन्यवाद के पात्र हैं। हमारी सरकार धन्यवाद के पात्र है, बधाई के पात्र है। लेकिन कुछ और लचीलापन रुख टीचरों के प्रति दिखाना चाहिए जिससे उनका राजकर्मी के दर्जा में कोई कठिनाई नहीं हो।
शिक्षाविद के परिवार से आने के कारण और आप एक खुद ही एक विधायक भी हैं, नियोजित शिक्षकों को क्या संदेश देना चाहिए, क्या धैर्य धरना चाहिए, परीक्षा देनी चाहिए?
हम नियोजित शिक्षक के हम पक्ष में हैं कि उनको धैर्य रखकर अपनी मांगों को रखना चाहिए, मानना चाहिए धैर्यपूर्वक। कोई नेगेटिव लाइन में न जाना चाहिए और धैर्यपूर्वक सारे नेताओं से बात करके, मुख्यमंत्री जी से बात करके, शिक्षा मंत्री से बात करके और लंबे समय से जो कार्य किए हैं और कंप्यूटर नहीं जाने, उनके लिए कुछ ट्रेनिंग की व्यवस्था कर दें और ट्रेनिंग करा करके और इसे शिक्षकों को सबको ये परीक्षा देने का और सरकार को परीक्षा में इतना समय, उतना बर्बादी, उतना दिन रात समय का बचत होगा। इसलिए हम तो राय देते हैं अपने शिक्षकों को कि धैर्यपूर्वक काम करें और इसको सावधानी से काम करें और सब लोगों से मिलें और उसमें थोड़ा तब्दीली सरकार को करनी चाहिए और तब्दीली करके और शिक्षकों के प्रति सकारात्मक सकारात्मक रुख रखना चाहिए।
नियोजित शिक्षकों के प्रति लचीलापन अपनाते हुए नीतीश सरकार को निश्चित तौर पर सकारात्मक रुख जो है वो रखना चाहिए।
संजय से कानून के आ जाइए।
अब देखना है कि टेकारी से विधायक हैं, शिक्षाविद हैं, शिक्षाविद परिवार से आते हैं अनिल जी, और क्या कुछ सरकार निकाल कर कोई रास्ता नया निकालती है या नहीं इन नियोजित शिक्षकों के लिए, इस पर भी हमारी नज़र रहेगी। आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।